हेलो दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में beginners हैं या नए इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए यह Video बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि इस Video में आपको लाइव intraday trading करके दिखाऊंगा कि कैसे intraday trading किया जाता है। तो चलिए आज का ये Video शुरू करते हैं। दोस्तों, शेयर मार्केट में intraday trading करने के लिए आपके पास एक डीमैट अकाउंट का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद अपना अकाउंट बना करके लॉगिन हो जाइए। जैसे ही आप Groww ऐप के होम पेज में लॉगिन हो जाएंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप जिस भी शेयर में intraday trading करना चाहते हैं उस शेयर का नाम आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स में सर्च कर लेना है। अगर आपको शेयर का नाम नहीं पता है, आप बिल्कुल beginners हैं, तो आप यहाँ पर टॉप गेनर्स में भी कोई भी शेयर उठा सकते हैं सीखने के लिए, या फिर स्टॉक्स इन न्यूज़, या फिर टॉप लूजर्स में, या फिर इसके नीचे भी आपको काफ़ी सारे शेयर्स मिल जाएंगे जिन शेयर में आप intraday trading कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक intraday trading करके दिखाऊंगा। जैसे मैंने यहाँ पर सर्च बार में टाइप कर लिया और मैं एनएमडीसी के शेयर में intraday trading करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर सर्च कर लूंगा उस शेयर का नाम। तो एनएमडीसी जैसे मैंने सर्च किया, यहाँ पर सर्च बार में सबसे ऊपर में आ गया है। अब यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं एनएमडीसी का शेयर मेरे सामने ओपन हो गया है। अब मैं इस शेयर में intraday trading करना है मुझे, तो सिंपली आपको यहाँ पर बाय के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप पहले चाहे तो सेल भी कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बाय करके दिखाऊंगा। तो जैसे ही मैंने बाय पर क्लिक किया, आप यहाँ पर ऊपर की तरफ देख सकते हैं टाइप में डिलीवरी दिख रहा है। तो डिलीवरी में हमको बाय नहीं करना है, intraday करना है। तो intraday करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर फिर से एक बार क्लिक करना होगा, ये intraday में चेंज हो जाएगा। इसके बाद आपको क्वांटिटी डाल देना है कि कितने शेयर आपको intraday में trading करना है। तो यहाँ पर मैं दो क्वांटिटी डाल देता हूँ एक डेमो के लिए। इस Video का पर्पस ये नहीं है कि किसी भी शेयर को आप बाय करें, मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं सिर्फ आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ कि कैसे बाय किया जाता है। प्रोसेस को आपको समझना है और अपने रिसर्च के अकॉर्डिंग आप अपने शेयर्स में intraday trading कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर आपको मार्केट प्राइस में ना कर करके आपको लिमिट डाल देना है। तो यहाँ पर मैं फिर से एक बार क्लिक करूंगा। अब आपको यहाँ पर लिमिट डालने का ऑप्शन मिल गया है, आप लिमिट डाल लेंगे तो यहाँ पर देखिए मार्केट प्राइस कितना चल रहा है, एक सौ अड़तीस रुपये बीस पैसे का चल रहा है और हमको लिमिट डाल देना है एक सौ अड़तीस रुपये जीरो पाँच पैसे पर, यानी कि जब ये प्राइस घट करके जीरो पाँच पैसे तक आएगा तभी हम इस शेयर को बाय करना चाहते हैं intraday में। तो यहाँ पर सिंपली आपको अपना लिमिट डाल देना है जितना भी आप रुपए में खरीदना चाहेंगे। तो अगर आप चाहें तो दस पैसे भी डाल सकते हैं, सॉरी यहाँ पर एक सौ अड़तीस रुपये दस पैसे भी डाल सकते हैं। तो इतना भी मैं डाल करके यहाँ पर बाय पर क्लिक करूंगा, देखते हैं ये बाय होता है या नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका प्राइस बढ़ते जा रहा है, तो ये शायद बाय ना हो पाए, लेकिन यहाँ पर आपको मार्जिन मिल जाता है। अब आपको यहाँ पर intraday trading में उतना ज़्यादा पे नहीं करना पड़ता। जैसे एक सौ अड़तीस रुपये है और आप दो क्वांटिटी खरीदना चाहते हैं तो एक सौ अड़तीस गुणी दो रुपये आपको इतना ज़्यादा पे नहीं करना है, यानी कि दो सौ साठ सत्तर रुपये लगभग नहीं पे करना है। आपको सिर्फ मार्जिन कितना पचपन रुपये देना है और आपका दो क्वांटिटी का Share Buy हो जाएगा। लेकिन intraday में यही होता है कि अगर आपको लॉस हो फिर भी आपको तीन बज के दस मिनट से पहले स्क्वायर ऑफ कर लेना है, या फिर प्रॉफिट हो फिर भी आपको तीन बज के दस मिनट से पहले आपको स्क्वायर ऑफ कर लेना है। अगर आप स्क्वायर ऑफ नहीं करेंगे तीन बज के दस मिनट के पहले तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा और उसका एक्स्ट्रा चार्ज भी काट लेगा ये ब्रोकर। तो इसलिए आपको तीन दस से पहले पहले शेयर को सेल कर देना है अगर आप intraday trading कर रहे हैं तो। इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर बाय पर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही मैं यहाँ पर बाय पर क्लिक करूंगा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ डन पर क्लिक कर देना है। अब हम यहाँ पर डैशबोर्ड में आ जाते हैं और आप यहाँ पर डैशबोर्ड में देख सकते हैं कि मैंने एनएमडीसी का शेयर एक सौ अड़तीस दशमलव पचास का मार्केट प्राइस चल रहा है, जिसको मैं एक सौ अड़तीस दशमलव दस के भाव में खरीदना चाहता हूँ। कौन सा टाइप है? intraday टाइप है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और क्वांटिटी यहाँ पर दो है। तो अगर आपको इस प्राइस को मॉडिफाई करना है तो आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, फिर आपको नीचे की तरफ कैंसिल भी करने का ऑप्शन मिलता है अगर आप कैंसिल करना चाहते हैं तो, और अगर आप इस प्राइस को मॉडिफाई करना चाहते हैं तो मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर मॉडिफाई पर क्लिक करूंगा क्योंकि यहाँ पर एक सौ अड़तीस रुपये दस पैसे आना मुश्किल है अभी थोड़ा देर तक, और आपको लाइव दिखाना है तो इस प्राइस को मैं मार्केट प्राइस में ही करके बाय करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर सिंपली मैं मार्केट प्राइस ही डाल देता हूँ, कितना एक सौ अड़तीस रुपये पचास पैसे ही डाल देता हूँ और सिंपली यहाँ पर कंफर्म चेंजेस पर क्लिक करूंगा, ये बाय हो जाएगा। तो अब यहाँ पर फिर से मैं डन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ऊपर की तरफ आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं एनएमडीसी का intraday बाय ऑर्डर दो शेयर मेरा एक सौ अड़तीस रुपये वाला बाय हो चुका है। अब यहाँ पर मैं इसको हटाता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं intraday पोजीशन में मैंने दो क्वांटिटी का पोजीशन ले चुका है और यहाँ पर प्रॉफिट मुझे दस पैसे का हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर इसका डिटेल अगर आपको देखना है तो इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर नीचे की तरफ पोजीशन डिटेल पर अगर आप क्लिक करेंगे तो पोजीशन डिटेल पर क्लिक करने के बाद आपको सारा डिटेल यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आपने बाय कितने में किया है। दो क्वांटिटी एक सौ अड़तीस दशमलव पचास वाला एवरेज प्राइस है, जो कि मुझे टोटल वैल्यू इसका कितना है दो सौ सतहत्तर रुपये का है। और ये दो सौ सतहत्तर रुपये मैंने ना दे करके पचपन रुपये में इस शेयर को बाय किया हुआ है और इसका जो सेल अभी हम लोगों ने नहीं किया इसलिए यहाँ पर पूरा का पूरा जीरो दिखा रहा है। और नीचे की तरफ रिटर्न आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी आपका प्रॉफिट या फिर लॉस होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर और Share Buy करना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं और इसको अगर सेल करना चाहते हैं तो वो आप सेल भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं बैक कर लेता हूँ और अब इस शेयर को, इस जो intraday trading है आपने कर तो लिया, प्रॉफिट तो हो गया आपको, ठीक है ना।
प्रॉफिट होने के बाद आपको क्या करना है, स्क्वायर ऑफ कर देना है। तो इसके लिए इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एग्जिट पर क्लिक करना होगा, ना कि बाय पर। एग्जिट पर क्लिक करेंगे और इस शेयर से आप एग्जिट हो जाएंगे। कितने बजे से पहले, अभी कितना बज रहा है, दस बज के चालीस मिनट हो रहा है। आपको तीन बज के दस मिनट से पहले पहले, मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप तीन बजे से ही पहले अगर स्क्वायर ऑफ कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो मैं यहाँ पर आपको डेमो के लिए स्क्वायर ऑफ अभी के अभी करके दिखाता हूँ। तो सिंपली आपको एग्जिट पर क्लिक करना होगा। अब आपको intraday टाइप में ही रहने देना है। दो क्वांटिटी आप यहाँ पर देख सकते हैं, क्वांटिटी दो है और प्राइस, मार्केट प्राइस कितना, एक सौ अड़तीस रुपये पैंतीस पैसे के भाव में ही मैं सेल, सेल करना चाहता हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर लिमिट भी लगा सकते हैं, जैसे एक सौ अड़तीस रुपये चल रहा है, ठीक है ना, मार्केट प्राइस एक सौ अड़तीस चल रहा है, मुझे बेचना है भैया एक सौ पचास रुपये में, ताकि मुझे मोटा रकम प्रॉफिट हो सके। तो यहाँ पर एक सौ पचास में बेचना है तो मुझे यहाँ पर प्राइस डाल देना होगा, ठीक है, एक सौ पचास रुपये। अब यहाँ पर सेल पर क्लिक करूंगा तो ऑर्डर लग जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर सेल पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है ना, डेमो के लिए। तो यहाँ पर सेल किया, सेल ऑर्डर प्लेस हो चुका है। अब डन पर क्लिक कर देता हूँ। अब आप यहाँ पर ओपन ऑर्डर्स में देख रहे हैं कि यहाँ पर सेल के लिए एक सौ अड़तीस पच्चीस वाला जो मार्केट प्राइस है वो मेरा एक सौ पचास दशमलव पचास रुपये जब जाएगा ये प्राइस बढ़ करके, तब ये शेयर ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। चाहे मैं इस स्क्रीन को ओपन करके देखते रहूं या ना देखते रहूं, कुछ भी करते रहूं, अगर पूरे दिन में यहाँ तक अगर प्राइस टच हो जाता है तो ये शेयर ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। लेकिन जरूरी नहीं है कि तीन दस से पहले ये सेल हो जाए, ठीक है। तो आपको इसको ये भी ध्यान रखना है कि तीन दस से पहले पहले अगर सेल हो जाए तो कर देना है। अगर तीन दस होने वाला है और अगर आपका ये प्राइस टच नहीं हो रहा है तो आप इसको जिस प्राइस में चल रहा है उसी प्राइस में आपको सेल करना होगा। तो यहाँ पर अभी देखो डेमो के लिए एक सौ अड़तीस रुपये जो शेयर है वो डेढ़ सौ रुपये जाने में तो अभी बहुत समय लग जाएगा। तो मैं इसको मार्केट प्राइस पर ही आपको सेल करके दिखाता हूँ। तो इस पर सिर्फ सिंपली आपको क्लिक करना है, फिर आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। तो मॉडिफाई पर क्लिक करूंगा मैं और यहाँ पर जो ये मार्केट प्राइस चल रहा है उसी मार्केट प्राइस पर मैं इसको सेल करके दिखाऊंगा। तो अभी मार्केट प्राइस कितना चल रहा है, एक सौ अड़तीस रुपये पंद्रह पैसे। तो यहाँ पर एक सौ अड़तीस रुपये मैं डाल दिया और यहाँ पर मैंने पंद्रह पैसे डाल दिया। अब यहाँ पर आपको सिंपली कंफर्म चेंजेस पर क्लिक कर देना होगा और कंफर्म चेंज पर क्लिक करेंगे तो आपका मॉडिफाई ऑर्डर रिक्वेस्टेड हो गया है और आपका शेयर भी सेल हो चुका है। सिंपली आपको डन पर क्लिक कर देना है और आप वहां पर ऑर्डर डिटेल भी देख सकते थे। तो यहाँ पर देखिए अब एनएमडीसी का जो intraday सेल ऑर्डर है, दो क्वांटिटी है, वो एग्जीक्यूट हो चुका है, ठीक है, ऑर्डर एग्जीक्यूटेड लिखा रहा है। अब यहाँ पर इसको हटाते हैं और इसका डिटेल देखते हैं कि कितना प्रॉफिट और कितना लॉस हुआ है मुझे। तो यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। अब आपको यहाँ पर पोजीशन डिटेल पर क्लिक करना होगा फिर से, और पोजीशन डिटेल पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर पूरा डिटेल देख सकते हैं।
तो आप यहाँ पर देखिए दो क्वांटिटी हम लोगों ने सेल कर दिया है, एवरेज प्राइस एक सौ अड़तीस रुपये पंद्रह पैसे के भाव में, और हम लोगों ने खरीदा कितने में था, एक सौ अड़तीस रुपये पचास पैसे के भाव में, यानी कि महंगा खरीदा था और सस्ता बेच दिया। ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए किया, अगर लॉन्ग टर्म थोड़ा सा और समय तक वेट करता तो हो सकता है मुझे कुछ प्रॉफिट भी हो जाता। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे कुछ लॉस हुआ है, कितना लॉस हुआ है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जीरो दशमलव सत्तर पैसे का। ठीक है, इतना मुझे लॉस हो चुका है। अब ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि intraday trading कैसे करना है। अगर intraday trading से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।